जैपूर, राजस्थान भाजपा प्रदेश अध्यक्ष का मामला सहमती नहीं बनने से अटक सा गया है। इससे कारियकरताओं में तो निराशा है, वहीं मुख्य विपक्षी कॉंग्रेस ने इसे मुद्दा बनाकर पार्टी और सरकार को घेरना शुरू कर दिया है। कॉंग्रेस आरोप लगा रही है कि जो पार्टी अध्यक्षते नहीं कर पा रही है, वह प्रदेश का क्या भला करेगी। यह स्थिती तो तब है जब विधानसभा चुनाव में मात 6 महीने बचे हैं और दोनुँ ही दल भाजपा वा कॉंग्रेस चुनावी समर में कूद चुके हैं। अध्यक्ष की घोशना नहीं होने से पार्टी कार्यकरताओं और जनता में गलत मैसेज पहुच रहा है। 16 अप्रेल को अशोक परनामी ने भाजपा प्रदेश अध्यक्षपद से इस्तीफा दे दिया था। केंद्रिय नित्रित्व ने केंद्रिय खृषी राजयमंत्री और जोडपुर के सांसत गजेंदर सिंग शेखावत पर दाव खेलते हुए उन्हें प्रदेश अध्यक्ष बनाना चाहते हैं, लेकिन मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने प्रदेश की जातिगत सियासत को देखते हुए इस पर वीटो लगा दिया. पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष अमित्शाहेवं संगठन महामंत्री रामलाल से सियम वसुंधरा राजे की मुलाकात के बाद भी प्रदेश अध्यक्ष के नाम पर सहमती नहीं बनी. दोनों ही पक्ष अपने अपने दावे दारों के पक्ष में अडे हुए है. हाला कि तब करनाटक चुनाव के चलते इस मामले को लंबित रख दिया गया था, लेकिन करनाटक चुनाव के नतीजे आने के बाद भी इस मामले में कोई प्रगती नहीं हो रही है. करनाटक में सरकार नहीं बना पाने के कारण केंद्रि नित्रित्व शेखावत के नाम को आगे बढ़ा रहा है तो CM वसुंधरा राजे खेमा भी इसके विरोध में है। किसी भी पक्ष के नहीं जुकने से अध्यक्षपद का फैसला नहीं हो रहा है। करीब सवा महीने से पार्टी बिना अध्यक्ष के चल रही है। हाला कि जल्द ही इस मसले पर फिर से दिली में बैठक बताई जा रही है, जिसमें CM वसुंधरा राजे की BJP प्रेसीडेंट अमित शाह, राश्ट्रिय संगठन महामंत्री रामलाल से मुलाकात होगी। ऐसी संभावना है कि इस वारता में प्रदेश अध्यक्ष के नाम को लेक पार्टी किसी नतीजे पर पहुँच सकती है।